Good morning, good morning. आप सबका स्वागत है शुरुआत 10 कदम आज़ादी के ट्रेनिंग प्रोग्राम में। यदि आप एक न्यू ज्वाइनी है modicare में, या आप modicare को ज्वाइन करने की सोच रहे हैं, या आप ऑलरेडी एक बहुत बड़ा बिजनेस खड़ा कर चुके हैं modicare में, आप सबके लिए इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में कुछ ना कुछ है। इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम बात करेंगे उन 10 कदमों के बारे में जिसको फॉलो करके आप modicare में सुपर सक्सेसफुल हो सकते हैं। ये 10 कदम टाइम प्रूवन है, पिछले कई सालों से, इनफैक्ट जब से modicare शुरू हुआ है, इन्हीं 10 कदमों के ऊपर लीडर्स अपना बिजनेस बिल्ड कर रहे हैं। इन्हीं 10 कदमों के ऊपर चल के आपके लीडर्स modicare में लाखों करोड़ों की इनकम को अर्न कर रहे हैं। और ये 10 कदम सिर्फ भारत में नहीं, विश्व के किसी भी देश में जहां पे भी multi level marketing, direct selling का बिजनेस होता है, वहां पर कहीं ना कहीं इन्हीं 10 कदमों को ही फॉलो किया जाता है। सो ये 10 कदम एक सिस्टम का हिस्सा है। इनफैक्ट ये 10 कदम ही एक सिस्टम है जिसके ऊपर चलकर हमने modicare का बिजनेस खड़ा करना है। क्या आप जानना चाहेंगे इन 10 कदमों के बारे में? पर उससे पहले हमें यह बताएं कि क्या आप इन 10 कदमों को फॉलो करेंगे? I am sure आपका आंसर हाँ में है। ये 10 कदम उतने ही जरूरी हैं जितने जरूरी मोबाइल के 10 डिजिट का एक नंबर होता है। अगर हम एक नंबर को छोड़ दें, क्या मोबाइल फोन कनेक्ट होगा? जी नहीं। उसी तरह से अगर मैं modicare में सफल होना चाहता हूं तो मुझे इन 10 कदमों को फॉलो करना जरूरी है। और ये 10 कदम सीक्वेंशियली एक के बाद एक के बाद एक फॉलो करने हैं। कोई पहले दूसरा बाद में, ऐसा नहीं। पहला कदम पहले और दूसरा कदम उसके बाद और फिर तीसरा कदम एंड सो ऑन। तो इससे पहले कि हम हर एक कदम के बारे में डिटेल में बात करें, आइए सबसे पहले मैं आपको उन कदमों के बारे में बता देता हूं कि ये कदम क्या-क्या हैं। 10 स्टेप्स टू आजादी, 10 कदम आजादी के। स्टेप नंबर 1 है सपोर्ट चार्ट। स्टेप नंबर 2 है goal setting. Step 3 is prospect list. Step 4 self use. Step 5 share. Step 6 sponsor. Step 7 structure. Step 8 role model. Step 9 personal progress and step 10 duplication.
आगे आने वाले ट्यूटोरियल्स में हम इन स्टेप्स के बारे में डिटेल में बात करेंगे, पर आपसे आशा ये रहेगी कि सबसे पहले आप खुद इन कदमों के ऊपर चलें और उसके बाद एज इट इज ये कदम अपनी टीम को सिखाएं। ट्यूटोरियल्स में आगे मिलते हैं। Thank you so much.
Good morning good morning. शुरुआत 10 कदम आज़ादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे सबसे पहले कदम के बारे में, जिसे हम कहते हैं support chart, the first step to success. हमें जानते हैं कि जब भी हम कोई नया काम शुरू करते हैं, कुछ दिन शुरुआत के, कुछ हफ्ते शुरुआत के कंफ्यूजन और डर से भरे हो सकते हैं, क्योंकि हमें उस नए काम के बारे में सारी जानकारी नहीं होती, हम अभी तक कंफर्टेबल नहीं हुए होते। और ऐसा ही हमारे न्यू जॉइनर्स के साथ भी होता है जब वो modicare का काम, बिजनेस शुरू करते हैं। उन्हें ऑफ कोर्स अभी तक पूरे बिजनेस प्लान की अंडरस्टैंडिंग नहीं है, प्रोडक्ट के डेमो नहीं आते, तो कहीं ना कहीं डर लगेगा कि अगर मैं अपने प्रोस्पेक्ट से बात करूं और modicare का प्लान दिखाऊं, मेरा प्रोस्पेक्ट कुछ पूछे तो मैं उसको आंसर क्या करूंगा। आप बताइए, क्या ऐसा डर या ऐसा टेंटेटिवनेस आपको भी शुरुआती दिनों में लगता था? एब्सोल्युटली यस। ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है। धीरे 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 हम किसी भी काम में पक्के होते हैं, लेकिन शुरुआती दिनों में कुछ ना कुछ डर तो जरूर लगता है। पर कैसा रहे अगर हम अपने न्यू जॉइनीज को एक सपोर्ट चार्ट बनाकर दें और उन्हें कहें, sir ma'am welcome to Modicare, आप अपने प्रोस्पेक्ट से मिलें और यदि कोई भी आपको जानकारी चाहिए, कोई भी कंफ्यूजन हो, किसी भी क्वेरी का उत्तर चाहिए तो आप इस सपोर्ट चार्ट को यूज कर सकते हैं और आपको हर क्वेरी का आंसर मिल जाएगा। तो मुझे बताएं, क्या उनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा? यस, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और इस सपोर्ट चार्ट की मदद से जो उनको हम मॉरल सपोर्ट दे पाएंगे, जो उनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, तो अल्टीमेटली वो हर क्वेरी, हर आंसर सही तरीके से दे पाएंगे, जो कि ज्यादा एक्शन में रिजल्ट करेगा। सो सपोर्ट चार्ट के दो हिस्से हैं। सबसे पहले है अपलाइन सपोर्ट चार्ट और दूसरा है company support chart. Upline support chart में बेसिकली हमें अपने न्यू जॉइनी को एक अपलाइन का कॉन्टैक्ट नंबर एक चार्ट फॉर्म में बनाकर देना है, जिसमें सबसे पहले ऑफ कोर्स हमारा फोन नंबर रहेगा, क्योंकि हम अपने न्यू जॉइनी के इमीडिएट स्पॉन्सर हैं। फिर उसके बाद हमारे upline director, then upline senior director, upline executive director, upline senior executive director and so on till GBD.
And trust me, if we give this support chart, upline support chart to our new joinees, उनका जो कॉन्फिडेंस और सिस्टम में जो विश्वास है वो बहुत स्ट्रांग हो जाता है। मैं आपको यहाँ पे एक वाक्य सुनाना चाहूंगा। मेरे एक दोस्त हैं जिन्होंने कुछ समय पहले modicare ज्वाइन किया और जब मेरी उनसे बात हुई और मैंने उनसे पूछना चाहा कि यार आपने modicare क्यों ज्वाइन किया, आपने ऐसा क्या देखा modicare में, तो उन्होंने जो मुझे बताया उससे मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस हुआ। उस समय मेरे दोस्त एक बहुत बड़े बैंक में एज अ ब्रांच हेड काम कर रहे थे। जो हमारे एक लीडर उनसे मिले और उनको modicare का प्लान दिखाया गया। सो मेरे फ्रेंड ने मुझे ये बताया कि उन्होंने किसी प्रोडक्ट के बारे में हमारे लीडर से कुछ पूछा और हमारे लीडर के पास उसका आंसर नहीं था, बट हमारे लीडर के पास अपलाइन सपोर्ट चार्ट था। उन्होंने अपना अपलाइन सपोर्ट चार्ट निकाला, सबसे पहले नंबर पे कॉल किया, फ़ोन पिक नहीं हुआ। दूसरे नंबर पे कॉल किया, फ़ोन पिक नहीं हुआ, शायद दोनों अपलाइंस किसी ना किसी मीटिंग में बिजी हो। तीसरे नंबर पे कॉल किया, कॉल पिक हुआ लेकिन आंसर नहीं मिला। चौथे नंबर पे कॉल किया, कॉल पिक हुआ, आंसर मिला और वो आंसर उन्होंने मेरे फ्रेंड को दे दिया। और जब मेरी बाद में उनसे बात हुई तो वो बताते हैं कि जो सपोर्ट सिस्टम मैंने आपकी कंपनी में देखा वैसा सपोर्ट सिस्टम तो हमारे बैंक में भी नहीं है। And only because of this support system उन्होंने modicare ज्वाइन किया। हमारी कंपनी में modicare में आपको मिलता है एक थ्री वे सपोर्ट सिस्टम जिसमें आप अपने अपलाइंस और कंपनी के साथ जुड़ के काम करते हैं। और मैं चाहूंगा कि ये अपलाइन सपोर्ट चार्ट आप अपने हर एक न्यू ज्वाइनिंग को बनाकर दें। साथ ही साथ कंपनी सपोर्ट चार्ट जिसमें सबसे बड़ी सपोर्ट रहेगी हमारी आज़ादी कॉल सेंटर। किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे आज़ादी कॉल सेंटर पे फोन कर सकते हैं सुबह 10 बजे से लेकर रात के 10 बजे तक, और इसका नंबर है अठारह सौ तीन सौ बारह हजार नौ सौ निन्यानवे। आपने कोई ऑर्डर किया है, आप कोरियर को ट्रैक करना चाहते हैं, कोई सर्विस इशू है, आप अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करना चाहते हैं, single point of contact Azadi call centre. इसके अलावा जहां पर भी आपके न्यू ज्वाइनी काम कर रहे हैं उस एरिया का जो modicare सक्सेस सेंटर है वहां का नंबर होना चाहिए, हमारे डीपी मैनेजर का नंबर, हमारे रीजनल प्रोडक्ट ट्रेनर और हमारे एरिया सेल्स मैनेजर का नंबर भी आप उनको ज़रूर दें। लेकिन साथ ही साथ ये बता दें कि किस तरह की क्वेरी के लिए कहां पर फ़ोन करना है। सो, अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मुझे जानना हो कि बैंगलोर ऑफिस का कॉन्टैक्ट नंबर क्या है तो मैं कहां पर फ़ोन करूंगा? नेचुरली आज़ादी कॉल सेंटर। लेकिन अगर मुझे जानना हो कि मुझे एक लाख रुपए कैसे कमाए जा सकते हैं modicare में, तो मैं कहां पर फ़ोन करूंगा? Naturally to area sales manager, manager और टू our upline.
सो, कितने लोग बनाकर देंगे अपना इन support chart? I am sure आप सब इसको यूज करें और इसका फायदा देखें। अगले ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे हमारे सेकंड स्टेप के बारे में, जिसे हम कहते हैं goal setting. Till then, thank you so much.
Good morning, good morning. shuruaat 10 कदम आज़ादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर 2 के बारे में, जिसे हम कहते हैं गोल सेटिंग। हमें जानते हैं कि वो व्यक्ति जिसने अपना लक्ष्य निर्धारित किया हो, उसे दुनिया की कोई ताकत अपने लक्ष्य तक पहुंचने से नहीं रोक सकती। इस कदम में हम अपने डाउनलाइंस की मदद करेंगे उनके सपनों को गोल्स में कन्वर्ट करने में। जब आपने उन्हें प्लान दिखाया था, जब आपने उन्हें ज्वाइन करवाया था, तो आपने कुछ ऐसे ही ड्रीम्स के बारे में बात की थी। आपके प्रोस्पेक्ट ने उस समय आपको बताया था कि उनके कुछ ऐसे ही सपने हैं। शायद वो एक बड़ा घर, एक बड़ी कार, एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी, विदेशों की यात्रा, चैरिटी, मान सम्मान, बच्चों की बढ़िया एजुकेशन, कुछ ऐसे ही सपने उन्होंने बताए थे आपको। अब समय आ चुका है कि आप उनकी मदद करें और इन सपनों को गोल्स में कन्वर्ट करें। सो हमारे गोल्स कैसे होने चाहिए, आइए इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। हमारे गोल्स होने चाहिए smart, S M A R T, smart. And this is our responsibility, ये हमारा कर्तव्य है कि हम अपने न्यू ज्वाइनी की मदद करें उनको तीन तरह के स्मार्ट गोल्स सेट करने में। पहला हो सकता है शॉर्ट टर्म गोल, जो अब से लेकर तकरीबन छह महीने का होगा। दूसरा है मिड टर्म, जो अब से लेकर तकरीबन दो साल का हो सकता है। और तीसरा है लॉन्ग टर्म, जो अब से लेकर तकरीबन पांच साल तक का हो सकता है। लेकिन जो भी हम गोल रखेंगे वो कैसे रखेंगे? Smart. A goal should be specific, यानी कि एग्जैक्ट, पिन पॉइंटेड, क्लियर होना चाहिए। मेजरेबल, यानी कि हम उसे नाप सके, माप सके इन परसेंटेजेस कि वो कितना पूरा हो चुका है। एक्शनेबल, इसका मतलब है कि गोल पूरा होने के लिए हमें एक्शन, कर्म की जरूरत हो, किसी चमत्कार की जरूरत ना हो। रियलिस्टिक, यानी कि वो बेशक हमारी रीच के थोड़ा सा बाहर क्यों ना हो, लेकिन इतना भी बड़ा गोल ना हो कि वो पूरा ही नहीं हो सकता। And T is time bound, यानी कि उसके ऊपर समय, तारीख जरूर हो। आइए इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम एक गोल की बात करें कि मैं बहुत अमीर होना चाहता हूं, क्या ये गोल स्पेसिफिक है, एग्जैक्ट है? नो। क्या मैं इस गोल को मेजर कर सकता हूं? मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं अमीर हो चुका हूं?
क्या ये एक्शनेबल है? क्या इसके ऊपर कोई प्लान है? बिल्कुल नहीं। लेकिन अगर मैं ये कहूं कि मैं अब से दो साल के अंदर अंदर modicare के इनकम के द्वारा अपने बैंक में एक करोड़ रुपए की फिक्स्ड डिपॉजिट चाहता हूं, तो मैं देख रहा हूं कि ये गोल स्पेसिफिक भी है क्योंकि इसमें नंबर है, फिक्स्ड डिपॉजिट ऑफ टू करोड़ और one crore, whatever it may be. ये मेजरेबल है। अभी मेरे पास दस लाख का फिक्स्ड डिपॉजिट है, गोल था मेरा एक करोड़ का फिक्स्ड डिपॉजिट, सो अभी मुझे मालूम है कि अभी तक मैं अपने गोल पर दस परसेंट ही पूरा हूं। Then this is actionable also. मैं इस गोल को अपना एक्शन बढ़ाकर ज्यादा से ज्यादा मीटिंग्स कर कर पूरा कर सकता हूं। रियलिस्टिक भी है और टाइम बाउंड, क्योंकि हमने ऑलरेडी इसके ऊपर डेट भी रखी। So these are smart goals. So हम चाहेंगे कि आप खुद सबसे पहले अपना स्मार्ट गोल सेट करें, short term, mid term, long term, और अपने हर एक न्यू ज्वाइनी की मदद करें कि वो भी modicare के द्वारा पूरा किया जा सकने वाला स्मार्ट गोल सेट करें, short term, mid term and long term. और यदि आप अपने डाउनलाइंस के गोल सेट करवाते हैं तो ये बात निश्चित है कि आपके भी सारे गोल्स पूरे हो जाएंगे। अगले ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे हमारे थर्ड स्टेप के बारे में, जिसे हम कहते हैं prospect list. Till then, thank you so much. Good morning, good morning. shuruaat दस कदम आज़ादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे हमारे स्टेप नंबर थ्री के बारे में, जिसे हम कहते हैं प्रोस्पेक्ट लिस्ट। modicare बिजनेस सिर्फ प्रोडक्ट्स का बिजनेस नहीं है, modicare बिजनेस लोगों का भी बिजनेस है। जितने ज्यादा लोग आपके नेटवर्क में होंगे, जो प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे होंगे, उतनी ही तेजी से आपका बिजनेस आगे बढ़ रहा होगा। लोग हमारे बिजनेस का रॉ मटेरियल हैं और इसीलिए इससे पहले कि हम अपने प्रोस्पेक्ट से मिलें और उनको प्लान दिखाएं, उनको प्रोडक्ट का डेमो दिखाएं, हमें पहले एक प्रोस्पेक्ट्स की लिस्ट बनानी होगी। यदि हम बिना लिस्ट बनाए प्लान दिखाने जाएंगे तो कुछ चैलेंजेस आ सकते हैं। आइए पहले उन चैलेंजेस के बारे में बात करते हैं, फिर देखेंगे कि कैसे प्रोस्पेक्ट्स लिस्ट को बनाना है। इमेजिन करें अगर हमारे घर में शादी हो और हमने इनविटेशन कार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। सबसे पहला काम हम क्या करेंगे? नेचुरली हम गेस्ट्स की लिस्ट बनाएंगे। लेकिन अगर हमने बिना गेस्ट लिस्ट बनाए इनविटेशन कार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट करने शुरू कर दिए तो क्या होगा? बहुत सारे नज़दीकी दोस्त, बहुत सारे नज़दीकी रिश्तेदार भी छूट जाएंगे।
सेम वे यदि हम प्रोस्पेक्ट लिस्ट बनाए बिना प्लान दिखाने फील्ड में जाएंगे तो हमारे बहुत सारे ऐसे प्रोस्पेक्ट्स छूट सकते हैं जो हमारे बिजनेस में आकर बहुत बड़ा बिजनेस बिल्ड कर सकते थे। सो, अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई भी पोटेंशियल प्रोस्पेक्ट कस्टमर ना छूटे, आराम से बैठकर पहले एक प्रोस्पेक्ट की लिस्ट बनाएं, बिना ये सोचे, बिना ये समझे, बिना ये अज्यूम किए कि वो आपका प्रोस्पेक्ट आपको हाँ बोलेगा या ना बोलेगा। वो सेकेंडरी है। प्राइमरी है कि आपके पास बड़ी से बड़ी लिस्ट होनी चाहिए। इनफैक्ट अगर मैं बिना लिस्ट बनाए प्लान्स दिखाता हूं और कुछ लोग फॉर एग्जांपल ना बोल देते हैं, ना बोलना एक रियलिटी है इस बिजनेस की। मान के चलिए मुझे शुरुआत में लेट्स से पांच लोगों ने ना बोल दिया, तो हमारे मन में क्या आएगा? हमारे मन में ये आ सकता है यार हर कोई ना बोल देता है, कोई हाँ ही नहीं बोल रहा, सब ने ना बोल दिया है, जबकि हमें सिर्फ अभी तक पांच लोगों ने ही मना किया है। लेकिन इमेजिन करें अगर हमने तीन सौ लोगों की लिस्ट बनाई हुई है और कुछ पांच लोगों ने ना बोल दिया, तो हमारी लिस्ट में कितने लोग बाकी हैं? दो सौ पचानवे। दस लोगों ने ना बोल दिया, दो सौ नब्बे लोग अभी भी बाकी हैं। बीस लोगों ने ना बोल दिया, अभी भी लिस्ट में दो सौ अस्सी लोग हैं। सो आप कभी भी डीमोटिवेट नहीं होंगे जब आप प्रोस्पेक्ट लिस्ट बनाएंगे। और प्रोस्पेक्ट लिस्ट बनाने के लिए हम आपको एक फॉर्मूला दे रहे हैं, एक वर्ड है फ्रेंड्स। सबसे पहले एफ इज फॉर फ्रेंड्स। आपके जितने भी दोस्त हैं, बचपन से लेकर यूनिवर्सिटी लेवल तक के जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, सबके नाम आप अपनी प्रोस्पेक्ट लिस्ट में रखें। आर इज फॉर रिलेटिव्स, आपके नज़दीकी रिश्तेदार, आपके दूर के रिश्तेदार, सबके नाम आपकी प्रोस्पेक्ट लिस्ट में होने चाहिए। I is for your industry, your office, जो आपके कलीग्स हैं। E is your e contacts, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter. N is for neighbours, आपके पड़ोसी, चाहे बनती है चाहे नहीं बनती, कोई मैटर नहीं करता। Your first task is to have a bigger list. T is for directory. हमारे पास कई सारे ऐसे कॉन्टैक्ट नंबर आते हैं, कई सारे ऐसे विजिटिंग कार्ड्स आते हैं प्रोफेशनल्स के, चाहे वो प्लम्बर है, चाहे वो ब्यूटिशियन है हमारी, उन सब के नाम आपके प्रोस्पेक्ट लिस्ट में होने चाहिए। And S is for strangers. हम हर रोज ऑन एन एवरेज दो से तीन नए लोगों से मिलते हैं। अब जब हम नए लोगों से मिलेंगे, उनके साथ कॉन्टैक्ट एक्सचेंज करेंगे और उनके कॉन्टैक्ट नंबर भी हम अपनी प्रोस्पेक्ट लिस्ट में ऐड करेंगे। सो आप इस फॉर्मूला को यूज करके अपनी बड़ी से बड़ी लिस्ट बना सकते हैं। Now this is our responsibility कि हम अपने न्यू ज्वाइनी की मदद करें उनको प्रोस्पेक्ट लिस्ट बनाने में। उनके साथ बैठें।
दस मिनट लगाएं और उन्हें कहें कि पांच नाम अपने फ्रेंड्स के लिखें, पांच नाम अपने रिलेटिव्स के लिखें, पांच नाम अपने कलीग से लिखें एंड सो ऑन। और मिनिमम तीस से चालीस लोगों की उनके साथ दस से पंद्रह मिनट बैठ के प्रोस्पेक्ट लिस्ट बनाएं और फिर उन्हें प्रेरित करें कि वो घर जाएं और आराम से मिनिमम तीन सौ लोगों की लिस्ट बनाएं। और जो हमें प्रोस्पेक्ट लिस्ट बनानी है ये फ़ोन में नहीं, एक डायरी में, एक फॉर्मेट में होनी चाहिए। और फॉर्मेट कुछ ऐसा हो सकता है जिसमें कि सबसे पहले है serial number, then your name, आपके प्रोस्पेक्ट का नाम, उनका कॉन्टैक्ट नंबर, उनका प्रोफेशन, और फिर उसके बाद चार कॉलम्स हैं, follow up one, follow up two, follow up three and follow up four. इसी लिस्ट को यूज करके जब हम उनसे मिलेंगे, फॉलो अप करेंगे, प्लान दिखाएंगे, उनका क्या रिस्पॉन्स रहा वो हम इसी लिस्ट में रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो, क्या आप बनाएंगे इस लिस्ट को? अगर आपने ये लिस्ट बना ली, let me tell you, आपकी modicare की सफलता बहुत जल्दी आपके पास पहुंचने वाली है। सो, इसी आशा के साथ कि हम सारे प्रोस्पेक्ट लिस्ट को बनाएंगे और उसके बाद प्लान्स दिखाएंगे। I wish you best of luck. और अगले ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे एक ऐसे स्टेप के बारे में जो यदि आपने और आपके ग्रुप के लोगों ने अपना लिया तो सफलता सिर्फ पैदल चल के नहीं आएगी, सफलता जैगवार में बैठ के आएगी। Till then, thank you so much. Good morning, good morning. शुरुआत दस कदम आज़ादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर चार के बारे में, जो कि है सेल्फ यूज। ये एक बहुत ही ज़रूरी स्टेप है क्योंकि जब आप खुद सेल्फ यूज करेंगे, प्रोडक्ट्स को खुद यूज करेंगे, तो आपको प्रोडक्ट्स की क्वालिटी के बारे में पता चलेगा। आपको मालूम चलेगा कि प्रोडक्ट्स कितनी बढ़िया क्वालिटी के हैं और कैसे रिजल्ट्स देते हैं। और इसके बाद जो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, उससे आपकी प्रोडक्ट की प्रेजेंटेशन में एक नई जान आएगी। आप बहुत ही आसानी के साथ, बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ किसी भी प्रोस्पेक्ट को अपनी प्रोडक्ट की प्रेजेंटेशन दे सकेंगे और आपका प्रोस्पेक्ट आपको आसानी से हाँ बोलेगा। आप किसी भी तरह का ऑब्जेक्शन हैंडल कर सकते हैं क्योंकि आपने प्रोडक्ट को खुद यूज किया हुआ है। एंड ऑफ कोर्स आपका पैसा बचेगा क्योंकि हम अप टू ट्वेंटी परसेंट तक रिटेल प्रॉफिट भी देते हैं। आपका पर्सनल बीवी का क्राइटेरिया पूरा होता है और जब आप सेल्फ यूज करते हो तभी आप ब्रांड एम्बेसडर भी बनते हो। सो, हमारे पास चार सौ से ज़्यादा प्रोडक्ट्स हैं। अगर हम हंड्रेड परसेंट सेल्फ यूजर हैं तो हमारे बिजनेस वॉल्यूम की कोई लिमिट नहीं हो सकती। पर आइए देखते हैं कि अगर हमने एक तीन हजार रुपए की बास्केट बनानी है तो कौन-कौन से प्रोडक्ट्स आमतौर पे इस बास्केट में हो सकते हैं।
और कितने सारे प्रोडक्ट तीन हजार रुपए में आ जाते हैं। सो, सबसे पहले है श्लोका का क्लेंजर। हर वो व्यक्ति जो अपनी स्किन को हेल्दी रखना चाहता है वो श्लोका का क्लेंजर यूज कर सकता है। देन एक पीस राइस ब्रैन ऑयल, खाना बनाने का तेल, पोछा लगाने के लिए, हाइजीन इन्वायरमेंट क्रिएट करने के लिए स्टेरी क्लीन, फ्रेश मूवमेंट्स स्वस्थ दांत के लिए, बर्तन धोने के लिए wonder drop, face pack skin की सुंदरता को बरकरार रखने के लिए, एक hair fall defence salon professional shampoo, बच्चों की सेहत के लिए स्ट्रॉन्ग एंड स्मार्ट, चाय की पत्ती फ्रूट ऑफ द अर्थ, एक एसेंशियल परफ्यूम डियो स्प्रे, ताकत के लिए multivitamin multi mineral, toilet cleaner beyond blue और नहाने के लिए soft wash white pearl soap. So ये आम तौर पे इस्तेमाल होने वाले प्रोडक्ट्स हैं और अभी हमने चार हज़ार में से कुछ ही प्रोडक्ट्स लिए, पर हमने देखा कि कितनी आसानी से तीन हज़ार रुपए की बास्केट बन गई। और यदि इन्हीं प्रोडक्ट के साथ हम कुछ और प्रोडक्ट्स और ऐड कर लें, जैसे कि freedom sanitary napkin, all plant protein powder, essential perfume body talc और सैलॉन प्रोफेशनल का हेयर कंडीशनर, तो हमारी पांच हजार रुपए की भी बास्केट बन जाती है। और जितने ज्यादा लोग आपकी टीम में सेल्फ यूज करेंगे उतना ही आपका बिजनेस तेजी से आगे बढ़ेगा। याद रहे, आपका ग्रुप बिजनेस वॉल्यूम कुछ नहीं है, सबके पर्सनल बीवी का सम टोटल आपका ग्रुप बिजनेस वॉल्यूम कहलाता है। खुद सेल्फ यूज करें ज्यादा से ज्यादा और अपनी टीम के हर एक मेंबर को प्रेरित करें कि वो भी हंड्रेड परसेंट सेल्फ यूजर बने। अगले ट्यूटोरियल में अब हम देखेंगे कि कैसे हमने modicare के बिजनेस को फैलाना है, कैसे नेटवर्क बनाना है। सो स्टेप नंबर पांच जो कि है शेयर, उसको मिस मत करिएगा। Thank you so much. Good morning morning. शुरुआत दस कदम आजादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर फाइव के बारे में, जो है शेयर। बिजनेस को आगे बढ़ाने का सिर्फ एक ही तरीका है, वो है लोगों से बातचीत करना, उनको modicare के प्लान और modicare के प्रोडक्ट्स के बारे में बताना। लेकिन जब भी हम उनसे बातचीत करें, उनको शेयर करें, उनको प्लान या प्रोडक्ट दिखाएं, it has to be professional. So कुछ चीजों का ध्यान रखें। सबसे पहले बिना अपॉइंटमेंट लिए कभी भी अपना प्लान शेयर ना करें। नो, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हम किसी सोशल गैदरिंग में, किसी मैरिज फंक्शन में कुछ अपने कजन्स दोस्तों के साथ मिले और वहीं पर यदि हमने बिजनेस की बात करनी शुरू कर दी तो वो लोग हमारे बिजनेस को उतनी इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। इसीलिए हम कहते हैं कि शेयरिंग का जो फर्स्ट स्टेप है वो है प्रायर अपॉइंटमेंट लेना। हमेशा अपॉइंटमेंट लेकर जाएं। और एक अच्छा नेटवर्कर वो है जिसके पास पूरे हफ्ते की अपॉइंटमेंट्स ब्लॉक्ड हैं।
सो अपॉइंटमेंट्स का सबसे बढ़िया तरीका है अपने फ़ोन कॉल पे अपॉइंटमेंट लेना। जब भी आप फ़ोन करें अपने प्रोस्पेक्ट को अपॉइंटमेंट लेने के लिए तो कुछ चीज़ों का ध्यान रखें। सबसे पहले ज़्यादा लंबी बात ना करें, शॉर्ट रखें, क्रिस्प रखें और दूसरा जल्दी में रहें। फ़ोन के ऊपर बिजनेस प्लान शेयर ना करें। फ़ोन सिर्फ एक ज़रिया है अपॉइंटमेंट लेने के लिए। जब आप अपॉइंटमेंट ले रहे हैं, यदि आप जल्दी में रहेंगे, यदि आप लंबी बात नहीं करेंगे तो आपके प्रोस्पेक्ट यूजुअली आपसे ज़्यादा सवाल नहीं पूछेंगे। जब आप फ़ोन के ऊपर अपॉइंटमेंट लें तो मकसद होना चाहिए कि क्यूरोसिटी बिल्ड हो, एक जिज्ञासा पैदा हो। जैसे हम किसी भी मूवी का ट्रेलर देखते हैं, क्यूरोसिटी बिल्ड होती है और फिर हम मूवी देखने जाते हैं। उसी तरह से जब आपने फ़ोन के ऊपर अपॉइंटमेंट लिया तो आपका प्रोस्पेक्ट वेट करे कि कब वो दिन आएगा जब आप उनसे मिलने जाएंगे। और एक बहुत ही बढ़िया तरीका है अपॉइंटमेंट लेने का या किसी भी प्रोस्पेक्ट को मीटिंग के लिए इनवाइट करने का, उसे हम कहते हैं three way calling. Three way calling का जो प्रिंसिपल है वो ये है कि किसी भी एक सफल व्यक्ति को जिसे हम बहुत अच्छे तरीके से नहीं जानते, उन्हें ना कहना मुश्किल होता है। इसी प्रिंसिपल को यूज करते हुए जब आप अपने प्रोस्पेक्ट्स को इनवाइट करते हैं किसी मीटिंग में तो उन्हें ना कहना मुश्किल होता है। इसमें तीन लोग रहेंगे। फर्स्ट ऑफ कोर्स आप, सेकंड आपके प्रोस्पेक्ट एंड थर्ड होंगे आपके अपलाइन। यदि आप सीखना चाहें कि थ्री वे कॉलिंग कैसे करनी है, बहुत ज़रूरी है इसको सीखना, इसकी प्रैक्टिस करना, क्योंकि यदि आप थ्री वे कॉलिंग यूज़ करके दस लोगों को फ़ोन करोगे तो छः लोग आपकी मीटिंग में आएंगे। क्या आप सीखना चाहेंगे three way calling, three way calling की प्रैक्टिस? तो हमारा एक प्रोग्राम है जिसे हम कहते हैं रफ्तार तैयारी जीत की। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी आपके एरिया में ये प्रोग्राम हो इसे अटेंड जरूर करें। यहां पर आप थ्री वे कॉलिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। सो, अभी हमने अपॉइंटमेंट फिक्स कर लिया। अपॉइंटमेंट लेने के बाद अब हम उनको अपना प्लान और प्रोडक्ट का प्रेजेंटेशन देंगे। बहुत ही अच्छा रहे यदि हस्बैंड और वाइफ आप दोनों इकट्ठे जाएं और कपल को प्रेजेंटेशन दें, यानी कि कपल जा रहा है, हस्बैंड और वाइफ जा रहे हैं और हस्बैंड और वाइफ को इकट्ठे प्रेजेंटेशन दी जा रही है, because it's a family business. Decision लेना आपके प्रोस्पेक्ट्स के लिए बहुत आसान हो जाएगा। प्रेजेंटेशन के लिए कई सारी अपॉर्चुनिटी हैं। ये एक वन ऑन वन मीटिंग में हो सकता है, एक होम मीटिंग ऑर्गेनाइज की जा सकती है प्रेजेंटेशन के लिए।
भारत के ज़्यादातर शहरों में वीकली बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग होती है, वहां पर आप अपने प्रोस्पेक्ट्स को इनवाइट कर सकते हैं या एक बड़े सेमिनार में। जिस भी अपॉर्चुनिटी को यूज करके आपने प्रेजेंटेशन दी है, जिस भी प्रोग्राम में आपने प्रेजेंटेशन दी है, उसके बाद बहुत ज़रूरी बन जाता है कि आप अपने प्रोस्पेक्ट का फॉलोअप ज़रूर करेंगे, क्योंकि प्रेजेंटेशन चाहे कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, अल्टीमेटली जो हमारे प्रोस्पेक्ट हैं उनका जो माइंडसेट है वो है कस्टमर माइंडसेट, और कस्टमर ये कहता है कि सेलर उनसे फॉलोअप ज़रूर करे। फॉलोअप हमें करना है विद इन फर्स्ट 48 आवर्स, 48 घंटे के अंदर अंदर, दो दिन के अंदर अंदर फॉलोअप करना लाजमी है। यदि हम फॉलोअप नहीं करते तो चाहे प्रोस्पेक्ट के मन में आ रहा है कि उन्होंने modicare ज्वाइन करना है आपके साथ, वो ज्वाइन नहीं करेंगे क्योंकि आपने फॉलोअप नहीं किया। सो ध्यान रहे, एक फॉर्मूला जिसे हम कहते हैं masters networkers formula. This formula is S W five. इसका मतलब है सम will some want. कुछ लोग हां कहेंगे, कुछ लोग ना कहेंगे। सो what, क्या फर्क पड़ता है? Someone is waiting, start working. इसको समझने के लिए एग्जाम्पल लेते हैं। एक सिनेरियो है कि जहां पर पांच छह गेस्ट किसी के घर जाते हैं, वहां पर एक होस्ट है। होस्ट ने कुछ चीज़ें ऑर्गेनाइज की हुई हैं, रिफ्रेशमेंट्स जैसे कि समोसा, मे बी कुछ मिठाई, कुछ जलेबी या कुछ you know for example नमकीन। तो जब गेस्ट आते हैं, होस्ट क्या करता है नॉर्मली? यदि आप होस्ट की जगह होंगे तो आप क्या करेंगे? नेचुरली इंडिया में तो कहा जाता है अतिथि देवो भवा। होस्ट अपने गेस्ट को कुछ ना कुछ रिफ्रेशमेंट्स, कुछ ना कुछ स्वीट्स ऑफर करते हैं। लेकिन मुझे बताएं, क्या क्या पहली बार पूछने पर ही सारे के सारे गेस्ट लड्डू या गुलाब जामुन उठा लेते हैं? नहीं, कुछ लोग उठा लेंगे, कुछ लोग नहीं लेंगे। So some will, some won't. लेकिन इसके बाद होस्ट क्या करते हैं? वो एक बार दोबारा पूछते हैं, फिर भी कुछ लोग ले लेते हैं, कुछ लोग नहीं लेते। फिर कुछ समय के बाद होस्ट दोबारा पूछते हैं और फिर कुछ ले लेते हैं, कुछ लोग नहीं लेते, लेकिन फिर भी होस्ट ड्यूरिंग दी टाइम जब वो लोग सारे वहां बैठे हुए हैं, बीच बीच में ऑफर करते रहते हैं। So some will, some won't, so what, someone is waiting, start working. कुछ लोग हां बोलेंगे, कुछ लोग ना बोलेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई हमारा इंतजार कर रहा है, आप जाके उनसे मिलें।
अल्टीमेटली शेयरिंग में इस चीज का बहुत फर्क पड़ता है कि आपने कितने लोगों को प्लान दिखाया है, क्योंकि हरकत में ही बरकत है। सो, यहां पर हम आपको एक और फॉर्मूला दे रहे हैं जिसे हम कहते हैं फाइव गोल्डन कॉइन्स। जब आप अपने दिन की शुरुआत करें तो अपनी एक पॉकेट में पांच सिक्के रख लें। अभी ऑफ कोर्स ये एक, दो या पांच या दस रुपए के सिक्के हो सकते हैं, लेकिन आगे आने वाले टाइम में ये सोने के सिक्के भी होंगे। दिन की शुरुआत करते हुए एक पॉकेट में आपने पांच सिक्के रख लिए। जब आपने एक प्लान दिखाया, एक सिक्का राइट पॉकेट से निकाल के लेफ्ट पॉकेट में डाल दिया। दूसरा प्लान दिखाने पे एक सिक्का राइट पॉकेट से निकाल के लेफ्ट पॉकेट में डाल दिया। तीसरा प्लान दिखाने पे एक सिक्का राइट पॉकेट से निकाल के लेफ्ट पॉकेट में डाल दिया। अब शाम के बज चुके हैं पांच, छह या सात, अभी भी राइट पॉकेट में कुछ सिक्के खनक रहे हैं। इसका मतलब क्या है? अभी दिन का काम पूरा नहीं हुआ। जब तक पांच सिक्के राइट से लेफ्ट में नहीं जाएंगे हमारा दिन खत्म नहीं होगा। यानी कि हमें एक दिन में मिनिमम कितने प्लान्स दिखाने चाहिए? एब्सोल्युटली मिनिमम फाइव। ये चाहे वन ऑन वन हो सकते हैं या एक होम मीटिंग में हमने इकट्ठे ही पांच प्रोस्पेक्ट्स को प्लान शेयर कर दिया, या एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग में हमने पांच प्रोस्पेक्ट्स को इनवाइट किया। But till the time five plans are not over in a day, my day will not be completed. जब तक एक दिन में मैं पांच लोगों से नहीं मिल लूंगा, मेरा दिन पूरा नहीं होगा, क्योंकि हमें जानते हैं हरकत में ही बरकत है। बिजनेस को फैलाने का एक ही तरीका है, ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलें, लेकिन जब भी मिलें पहले अपॉइंटमेंट लें, प्रेजेंटेशन दें और फिर फॉलो अप करें। अगले ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे कि जब आप लोगों को शेयरिंग करते हैं, लोग आपके साथ जुड़ते हैं, तो कैसे उनको सही तरीके से स्पॉन्सर करना है। Till then, thank you so much. Good morning morning. शुरुआत दस कदम आज़ादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर सिक्स के बारे में, जिसे हम कहते हैं स्पॉन्सर। अभी तक हमने पांच स्टेप के बारे में जाना है। मैं चाहूंगा कि आप मेरे साथ रिपीट करें वो पांच स्टेप कौन-कौन से हैं। Step number one, yes, support chart. Step number two, goal setting. Step number three, prospect list. Step number four, self use. And step number five, share. यदि आप इन पांचों स्टेप्स को सीक्वेंशियली करते आ रहे हैं तो बहुत सारे लोग आपके साथ ज्वाइन होंगे, आप उन्हें स्पॉन्सर करेंगे। लेकिन स्पॉन्सर करने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपने उन्हें अपना अपलाइन एमसीए नंबर दे दिया। नो, स्पॉन्सर करने का मतलब ये है कि उस व्यक्ति की modicare में शुरुआत करवाने तक की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है।
जब हजारों लोग modicare के ओवरसीज कॉन्फ्रेंसेस में जाते हैं जिन्हें modicare स्पॉन्सर करता है, तो ये modicare की रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि उन हजारों ओवरसीज कॉन्फ्रेंसेस के पार्टिसिपेंट्स यानी कि आप की सारी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट हो, आप सही तरीके से प्लेन को बोर्ड करें, होटल में चेक इन करें, आपके passports, visa form, all formalities are fully completed, ताकि कोई भी दिक्कत या परेशानी आपको ना आए। उसी तरह से जब हम किसी नए प्रोस्पेक्ट को modicare में स्पॉन्सर करते हैं तो उन्हें शायद सारी फॉर्मेलिटीज़ के बारे में ना पता हो। ये एज अ अपलाइन हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि हम उन्हें गाइड करें और उनकी सारी फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करवाएं। तो सबसे पहले उनका केवाईसी डॉक्यूमेंटेशन पूरा कराएं, नो योर कस्टमर डॉक्यूमेंट्स, जिसमें कि बहुत ज़रूरी है ID proof document and address proof document. As per the rules, यदि within thirty days of joining एक न्यू ज्वाइनी अपने केवाईसी डॉक्यूमेंट सही तरीके से सबमिट नहीं करवाते हैं तो उनका एमसीए नंबर टर्मिनेट भी हो सकता है। सेकंड, उनका एनईएफटी डिटेल सबमिट करवाएं, क्योंकि ninth of every month bonus transfer होता है, लेकिन उसी के बैंक अकाउंट में बोनस ट्रांसफर होगा जिनका एनईएफटी अपडेटेड है। इमेजिन करें आपके न्यू ज्वाइनी ने बिजनेस किया और उनका बोनस बना, लेकिन क्योंकि एनईएफटी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट नहीं थी तो बोनस उस महीने ट्रांसफर नहीं हुआ, तो कैसा फील करेंगे वो? या नॉट वेरी गुड। सो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उन्हें पूरा गाइड करें और उनका एनईएफटी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करवाएं। थर्ड, पैन डिटेल्स अपडेट करवाएं, क्योंकि अगर पैन डिटेल modicare के सिस्टम में अपडेटेड है तो उनका सिर्फ पाँच परसेंट टीडीएस कटेगा, अदरवाइज उनके बोनस के ऊपर बीस प्रतिशत तक टीडीएस कट सकता है। फोर्थ, उनका first order under the loyalty programme execute करवाएं और उन्हें कौन से प्रोग्राम में इनवाइट करेंगे? यस, shuruaat दस कदम आजादी के, and then you support and lead them. Support करने का मतलब ये नहीं है कि आप उनका काम करेंगे, सपोर्ट करने का मतलब ये है कि आप उन्हें काम करना सिखाएंगे। So with this I thank you very much. Next tutorial में हम बात करेंगे कि आपने अपना स्ट्रक्चर कैसे बनाना है ताकि आप मैक्सिमम इनकम modicare से अर्न कर पाए। Thank you and see you in the next tutorial.
गुड मॉर्निंग मॉर्निंग शुरुआत 10 कदम आज़ादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर सेवन के बारे में, जिसे हम कहते हैं स्ट्रक्चर। आपके नीचे अब कई सारे लोग ज्वाइन होने शुरू हो चुके हैं। बढ़िया इनकम कमाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने स्ट्रक्चर की तरफ ध्यान दें और दोनों विड्थ एंड डेप्थ को बिल्ड करें, यानी कि आपके स्ट्रक्चर में एक बैलेंस हो। यदि हम सिर्फ विड्थ को बिल्ड करेंगे, डेप्थ नहीं है, तो बहुत बढ़िया इनकम नहीं आएगी। यदि हम सिर्फ एक या दो लेग्स में ही डेप्थ को बिल्ड कर रहे हैं, विड्थ नहीं बनाई, तो भी बहुत बढ़िया इनकम नहीं आएगी। सो, बढ़िया इनकम कमाने का एक फॉर्मूला है बैलेंस स्ट्रक्चर, यानी कि विड्थ और डेप्थ दोनों के ऊपर ध्यान दें और पूरी टीम के साथ मिलकर काम करें। ये कॉम्बिनेशन आपको एक बहुत ही हाई इनकम समीर मोदी आज़ादी प्लान से दिलाएगा। आइए देखते हैं कि विद इन थ्री मंथ्स हम कैसे अपनी छह लेग्स बना सकते हैं, जो कि एक बहुत बढ़िया स्ट्रक्चर माना जाएगा, और कैसे आप अपनी न्यू जॉइनीज को गाइड करेंगे कि कैसे नया बढ़िया स्ट्रक्चर बनाना है। मंथ वन, जिस महीने शुरुआत की 2000 पर्सनल बीवी के साथ हम बने कंसल्टेंट सेवन परसेंट लेवल पे, और हमारा एक्यूमुलेटेड परफॉर्मेंस बोनस हुआ एक सौ चालीस रुपये। Up to eight hundred rupees retail margin हो सकता है, और न्यू ज्वाइनिंग ऑफर भी है तकरीबन तीन सौ रुपये के करीब। सो, पहले महीने का जो बेनिफिट हुआ वो हुआ अप्रॉक्सीमेटली बारह सौ चालीस। यहाँ पर मैं आपको ध्यान दिलवाना चाहता हूँ कि न्यू ज्वाइनिंग ने जो 2000 पर्सनल बीवी किया है, yes, new joinee without an product order is not a new joinee. तो ध्यान रहे, कोशिश करें कि हमेशा स्पॉन्सरिंग करें विद प्रोडक्ट ऑर्डर्स। आगे बढ़ते हैं मंथ टू, हमारे न्यू ज्वाइनी ने दो लोगों को स्पॉन्सर किया, ए एंड बी, सबने 2000 पर्सनल बीवी किया। टोटल ग्रुप बीवी इनका हो जाता है 6000 और ये बन जाएंगे फास्ट सीनियर कंसल्टेंट। क्योंकि समीर मोदी आज़ादी प्लान में एक बहुत ही बढ़िया फीचर है कि 10% के लेवल से पहुंचने से पहले पहले यदि हम एक ही महीने में 6000 ग्रुप बीवी कर लेते हैं तो हम फास्ट सीनियर कंसल्टेंट बन जाते हैं। और फास्ट सीनियर कंसल्टेंट बनने पे under the fast start programme हमें साढ़े सात सौ रुपये के प्री डिफाइंड प्रोडक्ट्स फ्री मिलते हैं।
सो इस महीने अगर हम देखें, हमारा एक्यूमुलेटेड परफॉर्मेंस बोनस होगा तीन सौ बीस रुपये। फास्ट स्टार्ट प्रोग्राम के अंडर हमें साढ़े सात सौ रुपये का फ्री प्रोडक्ट मिलेगा। Retail margin up to eight hundred rupee हो सकता है और रीपर्चेज प्रोग्राम के अंडर तकरीबन तीन सौ रुपये का फ्री प्रोडक्ट। तो दूसरे महीने का जो टोटल बेनिफिट हुआ वो हुआ अप्रॉक्सीमेटली इक्कीस सौ सत्तर रुपये। अब चलते हैं तीसरे महीने की तरफ। अभी तक प्रोस्पेक्ट लिस्ट बहुत बढ़िया बन चुकी है, होम मीटिंग हमने तीन चार कर ली है, प्लान दिखाने में हम बहुत कंफर्टेबल हो चुके हैं। तो अब तीसरे महीने हम चार नए लोगों को स्पॉन्सर करेंगे, C D E and F, और सब ने टू थाउजेंड पर्सनल बीवी किया ईच। हमारे जो दो न्यू ज्वाइनीज थे पिछले महीने के, ए एंड बी, इन्होंने भी दो नए लोगों को स्पॉन्सर किया और ये ए और बी भी बन जाएंगे फास्ट सीनियर कंसल्टेंट और हम बन जाएंगे associate supervisor at thirteen percent. Accumulative performance bonus होगा ग्यारह सौ रुपये, retail margin up to eight hundred rupee और रीपर्चेज प्रोग्राम के अंडर तकरीबन तीन सौ रुपये का फ्री प्रोडक्ट। तो तीसरे महीने के एंड पे जो टोटल बेनिफिट हो सकता है वो है तकरीबन बाईस सौ रुपये। पर इससे भी ज़्यादा ज़रूरी ये है कि अब हमने छः लेग्स बना ली हैं। And to earn a big income in Sameer Modi Azadi plan, अगर आप बहुत ही बढ़िया पैसा कमाना चाहते हैं तो मिनिमम छः एक्टिव लेग्स के ऊपर काम करें और विड्थ को बढ़ाएं, डेप्थ को बढ़ाएं। सो I hope आप इस स्ट्रक्चर के ऊपर काम करेंगे, दोनों विड्थ और डेप्थ पे काम करेंगे और अपना नेटवर्क को भी यही करना सिखाएंगे। With this I thank you very much and in the next tutorial we'll now talk about कि कैसे आप वाकई में अपनी टीम को इंस्पायर और मोटिवेट कर सकते हैं। वो क्या तरीका है जिससे कि आपकी टीम कहे कि यार मुझे भी अपने अपलाइन की तरफ बनना है। Till then, thank you so much. Good morning, good morning. शुरुआत दस कदम आज़ादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर एट के बारे में, जो है be a role model, lead by example. ये इकलौता ऐसा बिजनेस है जहां पर बिजनेसमैन को बिजनेसमैन नहीं, लीडर कहा जाता है। बाकी सारे बिजनेसेस में बिजनेसमैन को बिजनेसमैन ही बुलाते हैं। और लीडरशिप का मतलब सिर्फ लोगों को लीड करना नहीं होता, लीडरशिप का असली मतलब सबसे पहले खुद को लीड करना होता है। महात्मा गांधी जी ने क्या किया? सबसे पहले उन्होंने खुद को लीड किया और उसके बाद बाकी लोगों ने उनको फॉलो किया।
अगर आप चाहते हैं कि आपकी टीम modicare बिजनेस को बिल्ड करने के सही बिहेवियर्स के ऊपर काम करे तो सबसे पहले वो बिहेवियर्स आपको खुद करने होंगे। You have to become a role model for them, you have to become an example for them. और आपके बच्चे और आपके डाउनलाइंस कभी भी वो नहीं करेंगे जो आप उन्हें करने के लिए कहेंगे। आपके बच्चे और आपके डाउनलाइंस वही करेंगे जो वो आपको करते हुए देखेंगे। सो, हमें सही बिहेवियर्स खुद करके दिखाने हैं अपनी टीम को। एक रोल मॉडल बनना है, उनको एग्जाम्पल के साथ लीड करना है ताकि वो भी कहें यार मुझे अपने अपलाइन की तरह बिजनेस करना है। सो, क्या क्या चीजें आपको करनी है? सबसे पहले you have to become a hundred percent self user. Her rose plans दिखाएं, डेली एक्शन डिसिप्लिन के साथ, टीचेबल रहें, सीखने के लिए तैयार हों, हर मीटिंग हर सेमिनार को अटेंड करें और पंक्चुअलिटी को फॉलो करें। यदि आप खुद किसी प्रोग्राम में 30 मिनट लेट आएंगे तो इमेजिन करें आपके डाउनलाइंस उस प्रोग्राम को कब अटेंड करेंगे। वो एक घंटा लेट नहीं, शायद वो अटेंड ही ना करें। आप समझ पा रहे हैं? So you have to follow all these behaviours yourself first. Coach और मेंटोर बने अपने डाउनलाइंस के लिए। जब वो देखेंगे कि उनके अपलाइन उनको मेंटोर कर रहे हैं तो वो अपने डाउनलाइंस को मेंटोर करेंगे। जो भी आप कमिटमेंट करें उसको 100% फॉलो करें। कोई नेगेटिव बात विद इन द नेटवर्क नहीं करनी और होम मीटिंग्स को एक वे ऑफ लाइफ, बिजनेस को आगे बढ़ाने का एक तरीका बना लें। जब आप हर रोज एटलीस्ट एक होम मीटिंग करेंगे तो आपकी टीम क्या करेगी? आपकी टीम भी हर रोज मिनिमम एक होम मीटिंग जरूर करेगी। जब भी आप घर से निकलें किसी मीटिंग पे जाने के लिए, किसी सेमिनार पे जाने के लिए, घर से निकलने से पहले एक मिरर टेस्ट करें। अपने आप को शीशे के सामने देखें। अगर शीशे में आपको दिख रहा है कि जो व्यक्ति है शीशे में, यानी कि आप, वो दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती हुई कंपनी, भारत की नंबर एक कंपनी का एक सफल कंसल्टेंट है, तो ही घर से बाहर निकलें। अपनी ड्रेस को पावर ड्रेस बनाएं, क्योंकि जो पहला इंप्रेशन है वो आपके कपड़ों, आपके ड्रेस के कारण ही पड़ता है। आपके पास एक डेमो किट होनी चाहिए, कंप्लीट डेमो किट और एक कंप्लीट टूल किट ऑलवेज अपने साथ कैरी करें। और जब आप इन सारे बिहेवियर्स को खुद पहले अपनाएंगे, इनके ऊपर एक्शन करेंगे, आप बन जाएंगे अपनी टीम के लिए एक role model. And that's where your team will grow very very fast.
I hope कि आप सब अपनी टीम के लिए रोल मॉडल बनेंगे। You will lead by example. With this I thank you very much and in next tutorial हम देखेंगे कि कैसे हम अपने आप को पर्सनली ग्रो कर सकते हैं। वो कौन सी इन्वेस्टमेंट है जो अगर की जाए तो सबसे बढ़िया रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलता है। Till then, thank you so much and see you in next tutorial, step number 9, personal progress. Good morning, good morning. shuruaat 10 कदम आज़ादी के ट्रेनिंग प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है और इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर 9 के बारे में, जिसे हम कहते हैं पर्सनल प्रोग्रेस। एब्सोल्युटली ये बिजनेस सीखने का बिजनेस है। कहते हैं कि फर्स्ट you learn और उसके बाद आप लर्न में से एल निकाल दें, क्या बचा? अर्न। एब्सोल्युटली पहले आप सीखते हैं और उसके बाद आप कमाते हैं। और वैसे भी जैसे जैसे आप सीखेंगे, जैसे जैसे आप अपनी पर्सनालिटी को एनहांस करेंगे, वैसे वैसे ज़्यादा लोग आपके साथ जुड़ना चाहेंगे और सीखने का कोई अंत नहीं है। अच्छी बात यह है कि modicare में आपके पास सीखने की कई सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, इसलिए हम ये सजेस्ट करते हैं कि आप अगले 2 साल के लिए कोई भी मीटिंग, इवेंट या सेमिनार जो चाहे आपकी टीम अपलाइंस ऑर्गेनाइज करवा रहे हो, चाहे कंपनी ने ऑर्गेनाइज किया हो, उसे किसी भी हालत में मिस ना करें और अपने ऊपर काम करें, अपने स्किल्स को निखारने के लिए काम करें, अपनी कुल्हाड़ी को और तेज करते रहें, उसकी धार को और तेज बनाते रहें। किन चीजों के ऊपर काम करना है? सबसे पहले आपने काम करना है अपनी प्रेजेंटेशन स्किल्स के ऊपर। बी अ पावर प्रेजेंटर। जब लोग आपको सुने तो वो कहें कि वाओ, मजा आ गया। समीर मोदी आजादी प्लान को अच्छे तरीके से समझें, मास्टर बन जाएं समीर मोदी आजादी प्लान के, डेमोस के मास्टर बने। ये सीखें कि कैसे अपने अपलाइंस को एडिफाई करना है, कैसे टेस्टिमोनियल शेयर करना है, कैसे आपने अपना समय, टाइम मैनेज करना है। आपके घर में एक लाइब्रेरी होनी चाहिए अच्छी मोटिवेशनल सेल्फ हेल्प बुक्स की। आपके कंप्यूटर में एक लाइब्रेरी होनी चाहिए वीडियोस की। और आज जो ये आप वीडियो देख रहे हैं लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के ऊपर, रेगुलरली इस तरह की वीडियोस को देखें।
सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम को अटेंड करें। शुरुआत, शुरुआत के बाद एडवांस ट्रेनिंग प्रोग्राम, रफ्तार, हमारी product trainings, advance workshops, company के द्वारा ऑर्गेनाइज किए गए रिकॉग्निशन प्रोग्राम्स, आपकी टीम के द्वारा ऑर्गेनाइज किए गए training programs. Do not ever miss a training program. ये कहा जाता है कि लीडर्स ट्रेनिंग्स में ही तैयार होते हैं। लीडर्स वो हैं जो पहले खुद को निखारते हैं। तो क्या आप हर रोज एक नई चीज सीख रहे हैं? अगर हां, तो आप एकदम सही रास्ते पे हैं। With this, I thank you very much and we see you in the next tutorial. Step number 10, जो उतना जरूरी है जितना जरूरी मोबाइल नंबर का 10वां डिजिट है, जिसके बिना आजादी अधूरी है। Thank you so much. Good morning, morning. शुरुआत 10 कदम आजादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर 10 के बारे में, जो कि है डुप्लीकेशन। और ये एक बहुत ही जरूरी स्टेप है। ये उतना ही जरूरी है जितना कि जरूरी एक मोबाइल नंबर का 10वां डिजिट है। आपने 9 डिजिट्स तो सही तरीके से की इन कर दिए, लेकिन अगर 10वां डिजिट नहीं टाइप करेंगे तो फोन कॉल कनेक्ट नहीं होगा। उसी तरह से modicare का जो आज़ादी सिस्टम है उसमें तभी सफलता आएगी जब आप 9 के साथ 10वां स्टेप भी करेंगे। यानी कि जो आपने अभी तक सीखा है वो आप अपनी टीम के हर एक व्यक्ति को सिखाएंगे। डुप्लीकेशन के साथ ही टाइम फ्रीडम आएगी। डुप्लीकेशन के साथ ही आपके बिजनेस में लेवरेज ऐड होगी और डुप्लीकेशन के साथ ही आप आज़ादी तक पहुंचेंगे। क्योंकि असली लीडर्स सिर्फ फॉलोअर्स क्रिएट नहीं करते, असली लीडर्स नए लीडर्स क्रिएट करते हैं। और सिर्फ ये कह देने से कि डुप्लीकेशन बहुत ज़रूरी है, डुप्लीकेशन के ऊपर ध्यान रखना चाहिए, क्या डुप्लीकेशन होगा? नो, हमें डुप्लीकेशन के ऊपर कॉन्शियसली काम करना होगा। तो कैसे आप अपनी टीम में डुप्लीकेशन लेकर आएंगे, यानी कि कैसे आप अपनी टीम को अपनी तरह सक्षम बनाएंगे? First, you have to lead by example. आपकी टीम आपको एक रोल मॉडल की तरह देखे। सेकंड, आप अपनी टीम के लिए होम मीटिंग्स कंडक्ट करें और जब आप होम मीटिंग कंडक्ट कर रहे हैं, अपने साथ अपने डाउनलाइंस में से कुछ 2-3 लोगों को अपनी मीटिंग में पार्टिसिपेट कराएं और उन्हें कहें कि वो आपको देखें कि आप कैसे होम मीटिंग कंडक्ट कर रहे हैं, और नेक्स्ट टाइम जब वो होम मीटिंग कंडक्ट करें तो आप उनकी होम मीटिंग में पार्टिसिपेट करें ताकि आप उनको फीडबैक दे सकें। होम मीटिंग अगर आपने अपनी टीम में डुप्लीकेट करवा दी तो जो सक्सेस है वो बहुत जल्दी आपके पास आएगी।
थर्ड, अपनी टीम के लिए खुद रेगुलर ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज करवाएं। एक तरीका है कि जब कंपनी ने कोई ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज की या आपके अपलाइन ने कोई ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज की तो आप कुछ लोगों के साथ उस ट्रेनिंग को अटेंड करने के लिए चले गए। This is an easy way. लेकिन अगर आप वाकई में अपनी टीम में डुप्लीकेशन लाना चाहते हैं तो क्या आप ये जिम्मा उठा सकते हैं कि आप उस मीटिंग को ऑर्गेनाइज करेंगे? कंपनी की मदद लें, अपने अपलाइंस की मदद लें और उनको कहें कि ये मेरी टीम में आए मीटिंग्स के लिए, वर्कशॉप्स के लिए और आपकी टीम को सिखाएं कैसे इस बिजनेस को करना है। प्रोडक्ट डेमोस करना सिखाएं, product demo practice session organise करें जहां पर पहले आप डेमो करके दिखाएंगे और उसके बाद आपके पार्टिसिपेंट्स, आपके टीम मेंबर्स आपको डेमो करके दिखाएंगे। और यदि ये कुछ चीजें आपने कर दी तो लेट मी टेल यू, बहुत बढ़िया तरीके से आप इस बिजनेस को एंजॉय करेंगे। So this is the step number 10, duplication. और इसी के साथ हमारा पूरा आज़ादी सिस्टम के बारे में आज हमने यहाँ पे बात की। और जैसा कि कहा जाता है, यदि आप सिस्टम को फॉलो करेंगे तो you will save yourself time, energy and money और आपका बिजनेस जेट स्पीड से आगे बढ़ेगा। अगर मैं सिस्टम फॉलो नहीं करूंगा तो मेरा समय, मेरा मेहनत, मेरा पैसा एक्स्ट्रा खर्च होगा। लेकिन सिस्टम को फॉलो करने के साथ हमारा समय, हमारा मेहनत, हमारा पैसा कम खर्च होगा, हम इसको बचाएंगे और आज़ादी की तरफ जल्दी पहुंचेंगे। तो इसी, इसी आशा के साथ कि आप सबको शुरुआत 10 कदम आज़ादी के सिस्टम के बारे में सही जानकारी मिली है, मैं ये एक्सपेक्ट करूंगा कि हम सारे सिस्टम को फॉलो करेंगे और इन सिस्टम्स में बात की गई ऐसी जानकारी जिसके बारे में आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, जैसे कि थ्री वे कॉलिंग, प्रेजेंटेशन की practice, how to share the products. शुरुआत के बाद जो हमारा नेक्स्ट प्रोग्राम है उसका नाम है रफ्तार। सो बहुत ही जल्दी आपसे मिलते हैं हमारे नेक्स्ट प्रोग्राम में। See you in Raftaar. All the best. Thank you so much.